So yes people and guys, let's make a plan for your corporate and other law. ठीक है, हम लोग किस तरीके से ये ढाई दिन को बहुत अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं। सबसे पहले जो बच्चे मुझसे पढ़े हुए हैं उन लोगों का क्या अप्रोच होना चाहिए वो मैं बताने जा रहा हूँ। ठीक है, इसके अलावा भी अगर आप लोगों ने मेरे से नहीं पढ़ा है तो क्या एक इफेक्टिव तरीका हो सकता है ये मैं बताने वाला हूँ। और अगर आपका खुद का प्लान रेडी हो चुका है तो फिर तो आपको इस वीडियो को आगे देखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप अपने प्लान के हिसाब से आगे बढ़ो। ठीक है, अब सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि ढाई दिन का समय मिला है तो इसके अंदर हम लोगों के टारगेट क्या रखने चाहिए। सबसे पहले आपके जो नोट्स हैं उस नोट्स, I am not saying अगर आपने स्टडी मटेरियल से पढ़ा है तो स्टडी मटेरियल, आपने नोट्स से पढ़ा है तो नोट्स से, whatever, three times minimum revision possible है, मैं आपको बताऊंगा कैसे कर सकते हो। ठीक है, इसके अलावा आपने मॉड्यूल खोलना है, मॉड्यूल के जितने भी एग्जाम्पल है, मॉड्यूल के जितने भी क्वेश्चन आंसर है वो आपको देख के जाना है, क्योंकि रिसेंट ट्रेंड ये बोलता है कि जो मॉड्यूल के अंदर एग्जाम्पल होते हैं, खास करके हम लोग बात करेंगे अदर लॉ की एज वेल, ठीक है ना, तो वो तो सारे आपके एग्जाम के क्वेश्चन बन जाते हैं। ठीक है, तो मॉड्यूल के एग्जाम्पल क्वेश्चन आंसर आपने हंड्रेड परसेंट करके जाने। और तीसरा केस स्टडी बेस एमसीक्यू जो इंस्टीट्यूट ने दिए उतने तो आप लोगों ने करके जाना है, क्योंकि वो एग्जाम में होते हैं रिपीट। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। और सर क्योंकि ढाई दिन का समय मिला है तो I am not saying tax and cost, I am saying इधर और, मतलब एक तो टैक्स और एक तो कॉस्ट, इसको भी हम लोग हमारे समय में से चार पाँच घंटा निकाल के देंगे। अब प्लान आउट कैसे करना है, corporate law and other law शुरुआत कहाँ से करनी है, तो मैं आपको बताता हूँ। देखो, मैं हमेशा जिस चीज़ पे विश्वास रखता हूँ वो आपको भी पता है, ईट दैट फ्रॉग, मतलब सबसे मुश्किल टास्क सबसे पहले कर लो। ठीक है, जैसे सब बच्चों को जनरली डर लगता है किससे लेके, निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट से लेके, ठीक है ना। और मेरे सारे revision lecture available, but I would not like to suggest you कि आप लोग कोई भी रिवीजन क्लास देखो। प्रॉपर बात करेंगे, पहले हम लोग अप्रोच की बात करते हैं। आज है 3rd May, मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि भाई अभी पावर लो, नैप लो मत लो, सो मत सो, और कब उठो कब, मैं आपको टारगेट दे रहा हूँ, आपको टारगेट कंप्लीट करना है। सबसे पहला टारगेट आप लोगों के लिए क्या है, आपने कंप्लीट करना है निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881। ठीक है, और जैसे ही निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट हो जाता है उसके बाद में आना है आपको इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872। क्यों सर अदर लॉ से शुरुआत कर रहे हो? बिकॉज अदर लॉ के अंदर अगर मैं बात करूँ सिर्फ चार चैप्टर है जो आपको 40 मार्क दे देंगे। और कंपनी लॉ के अंदर अगर आप देखो कंपैरेटिवली आपको 10 चैप्टर है जो आपको गिन के कितने मार्क देने वाले हैं, 60 मार्क देने वाले हैं। ठीक है, तो ये दो चैप्टर है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन है आपके अदर लॉ के अंदर। सबसे पहले इनको, इनको उड़का दो, जैसे ही आपका ये कंप्लीट हो जाएगा आपका एक कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा सर फिर आ जाओ आज ही के दिन कंपनी लॉ के ऊपर, और जो ईजीएस्ट टॉपिक है मतलब कौन सा, डिविडेंड।
चार्जेस और डिपॉजिट, ये सबसे इजीएस्ट टॉपिक मुझे लगता है। तो इन वाले टॉपिक को आप लोग कंप्लीट कर लो। मतलब आपके कंपनीज एक्ट का chapter number 8 dividend, chapter number 6 charges, charges का हाँ, एंड चैप्टर नंबर आपका क्या रहेगा बच्चों 5, मतलब डिपॉजिट। ये वाले चैप्टर आपने कंप्लीट कर लेने हैं। इसके अलावा सर 4th May को अगर आप लोग उठ रहे हो मॉर्निंग में, जो भी आपका सही होगा समय, लेट उठते हो जल्दी उठते हो, सबसे पहले आप इजी से चा-, चालू करो। जनरल मीटिंग इंपॉर्टेंट चैप्टर है, लेकिन बहुत ज़्यादा इजी चैप्टर है, जनरल मीटिंग से शुरू करो। इसके अलावा आप करो शुरू, फिर बाद में कौन सा, अकाउंट्स एंड ऑडिट। अगर आप लोग देख रहे होगे तो मैंने आप लोगों को जो चैप्टर दिए ना उनका सीक्वेंस अलग है। इसके पीछे का लॉजिक क्या है, अगर आप चालू करोगे चैप्टर नंबर 1 ईजी है, आगे बढ़ोगे। चैप्टर नंबर 2 इनकॉर्पोरेशन हजार बार पढ़ा है, ईजी है, आगे बढ़ोगे। फिर शुरू करोगे प्रोस्पेक्टस, फिर आओगे शेयर कैपिटल में। अब आपका एनर्जी यहाँ से डाउन होना शुरू हो जाएगा, समझ में आ रहा है। और जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके अकाउंट्स, ऑडिट, जनरल मीटिंग, वहां पर आप लोग हिम्मत तोड़ दोगे। तो बेटर है कि सबसे पहले इन टॉपिक को करो। मतलब बोलते हैं जब आप डिफिकल्ट काम कर लेते हो तो बाकी तो हलवा है, मतलब इजीली आप कवर कर लोगे, ठीक है ना। तो पहले इस टॉपिक से आगे बढ़ो, कैसे पढ़ना है वो भी मैं बताऊंगा। इसके अलावा फिर हम लोग शिफ्ट हो जाएंगे सर क्या के ऊपर, इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट। जैसे ही आप इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट, निगोशिएबल और इंडियन कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हो, आप लोग समझ लो आप 40 में से 35 मार्क्स सिक्योर कर चुके हो। अब 5 मार्क का जो बचा है that is your general clause act. और उसके बाद में आता है बच्चों आपका शेयर कैपिटल चैप्टर, ठीक है, शेयर कैपिटल चैप्टर, ये आपका सीक्वेंस होना चाहिए। अब क्वेश्चन ये आता है सर ये कब तक कंप्लीट करना है? कल शाम में आप लोग 7 बजे के पहले इसको कंप्लीट कर लोगे। अब वो आपको कैसे करना है दैट इज योर कॉल, ठीक है ना। कल शाम तक आपका पूरा कंपनी लॉ और अदर लॉ कंप्लीट हो जाना चाहिए। अब पढ़ना कैसे, सुनो, अगर आपको मेरे प्लान से आगे जा-, बढ़ना है तो सर क्या हमने किसी का Marathon लेक्चर देखना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। क्या हमने किसी की लाइव क्लास अटेंड करनी चाहिए? मैं बोलूँगा ये सबसे बड़ा मतलब फालतू बना है। The reason is very simple, try to understand. कोई ना कोई आपको पढ़ाएगा, दैट पर्सन कंटिन्यूअसली आपको 10-12 घंटे पढ़ाया, वो 10-12 घंटे आपने अपने एग्जाम के किसी और को दिए, और अगर गलती से बाद में वो उसका मेहनत है, तुम्हारा मेहनत नहीं है। पहली बात वो तुम्हारा मेहनत नहीं है, आपने सिर्फ सुना, सामने वाले ने पढ़ाया और वो एक के पीछे एक पढ़ा रहा है। हमारा जो बॉडी लैंग्वेज है ना वो बोलता है कि हर दो ढाई घंटे के बाद में you need a small rest, समझ में आ रहा है, you need a breathing techniques, you need a silence, पानी वानी पीना पड़ेगा, चाहे तो घर वालों से बात करना पड़ेगा, बॉडी एग्जॉस्ट होता है और उसमें तुम 8-10 घंटे किसी से पढ़ लोगे, आपको लगता है वो सिर्फ आपने सुना है। सुनने में भी एनर्जी खत्म होती है, सुनने में भी एनर्जी खत्म होती है, और फिर बाद में खुद के लिए एनर्जी कहाँ से लेकर आओगे पढ़ने के लिए? इसलिए मैं बोलूँगा ये कतई मत करो। हाँ, आप एक काम कर सकते हो, Self study. और सर अगर Self study करना है, अगर आप लोग पूरे अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो चुके हो तो कैसे करना है, पहले रीड करना है। मानो आपने कोई भी एक चैप्टर उठाया जनरल मीटिंग, तो उसको पहले रीड करो, फिर सर रीलुक करो। रीलुक मतलब अब जब आपने जनरल मीटिंग का सेक्शन नंबर 96 पढ़ा था, बहुत अच्छे से पढ़ा था, जब आपका जनरल मीटिंग हो गया आप सेकंड चैप्टर पे क्या करते हो, शिफ्ट कर जाते हो। ऐसा मत करो, रुको। जो चीज़ पढ़ने में आपको एक घंटा लगा है, सवा घंटा लगा है, उस चीज़ को रीलुक करने में तुमको सिर्फ 10 मिनट लगेंगे, लेकिन ये आपकी कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ा के रख देंगे। समझ में आ रहा है? तो रीलुक करो सारे सेक्शन, सारे पेजेस फटाफट घुमाने पड़ते क्योंकि अब सब कुछ पता है, अभी पढ़ा हुआ है। समझ में आ रहा है? यस। लेकिन कुछ बच्चे होते हैं ना जो नहीं sir I will watch lecture, मैं तो लेक्चर ही देखना हूँ सर, मैं इसी के भरोसे हूँ। तो तुम लोगों के लिए सही अप्रोच क्या है इसके बारे में बात करता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट आप लोग क्या करो, सबसे पहले कोई चैप्टर को पढ़ो। कभी भी लेक्चर देखो और फिर चैप्टर पढ़ो, ये गलत तरीका होता है। कभी भी किसी चैप्टर को पढ़ो और फटाफट आगे बढ़ो, समझो ना बढ़ो, समझे, आगे बढ़ो। इसके बाद में जो लेक्चर देखना है वो टू एक्स पे देखो। समझ में आ रहा है? आप सामने वाले को भी, क्योंकि आपने पढ़ा है, आपको ऑलरेडी सब कुछ पता है, अब आप सिर्फ आपके सेटिस्फैक्शन के लिए सामने वाले का लेक्चर देख रहे हो, तो उसको टू एक्स पे देखो या one point five, one point seven five x पे लिखो। उसके बाद में आप क्या करो, फिर से रीड करो। चैप्टर नंबर 1 हो गया ना, अब चैप्टर 2 पर आया आप, तो उसको पहले खुद रीड करो और उसके बाद में उसको टू एक्स पे देखो, जिसका भी आपको लेक्चर देखना है। ठीक है जी। हाँ, अगर आप चाहते हो कि मेरे लेक्चर देखना है, I am not promoting at all, देखना है देखो, नहीं तो मत देखो। एग्जाम में अच्छे से प्रिपेयर करो खुद को, ठीक है। क्योंकि देखो यार, तुम लोग है ना, समझो एक बात, मैं तुमको मजाक नहीं कर रहा हूँ, जो भी टीचर तुम्हारे ऑनलाइन लेक्चर ले रहे हैं ना, इनको एक बार पूछना, क्या जब ये स्टूडेंट थे, क्या इनके पास यूट्यूब नाम का कोई चीज़ था, कोई अस्त्र शस्त्र था? ये लोग तो खुद के Self study पे विश्वास किए और एग्जाम को क्लियर किए ना। हम लोग हमारे खुद के Self study पे विश्वास किए, हम लोग क्लियर किए ना। और आज क्या हो रहा है, हम आप ही लोगों को घुमा रहे हैं। क्या हमारे लेक्चर देखो, need not to watch guys, है ना। एग्जाम का रिजल्ट जो बढ़ रहा है तुम्हारा, 89% बच्चे फेल हो रहे हैं। क्यों फेल हो रहे हैं? क्योंकि हर कोई गलत ट्रैक में जा रहा है। तुम्हारा विश्वास खुद पे कम और किसी और पे ज़्यादा हो रहा है। एग्जाम से बाहर आ रहे हो फिर रिग्रेट कर रहे हो, ऐसा बिल्कुल भी मत करो, है ना। आराम से पेपर लिखो 100%। और एक बात ध्यान देना, 100% पेपर लिखना है, 100% पेपर लिखना है। ये तो मेरे को सुनना ही नहीं है। मेरे मतलब मेरे बच्चे ने आज मैंने बोल के भेजा था, मैंने बोला तुम कुछ भी करो अकाउंट का पेपर 100% लिखना पड़ेगा। बच्चों ने लेंदी पेपर होने के बावजूद भी पेपर लिखा। समझ में आ रहा है? मार्क माय वर्ड, पेपर तो 100% लिखना ही लिखना है। जब आप 100% लिखोगे ना तो संभावना है कि आप 50 प्लस तो आराम से आ जाओ, और that is what needed in order to get clear. ठीक है, so this is all from my side. अगर आपको गलती से मेरे लेक्चर देखने होंगे तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक डाल रहा हूँ। Otherwise wish you all the very best. और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो I am available just at a, a call away. Number है मेरा nine zero double one six two four six two four. चलो, thank you so much, bye bye, take care, see you all in the next class.